तो आइए आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे chapter five, class twelfth BIHAR BOARD, और सब्जेक्ट इंग्लिश है ये, जिसका सौ मार्क्स वाला जो इंग्लिश है उसका ये चैप्टर फाइव है, जिसका पार्ट थ्री आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। पार्ट वन में हमने लेखक का परिचय पढ़ा, पार्ट टू में पैराग्राफ नंबर एक से लेकर छः तक हमने कंप्लीट किया, और आज के क्लास में पार्ट थ्री में हम पैराग्राफ नंबर सात, आठ और नौ, तीन पैराग्राफ को कंप्लीट करेंगे और इसके बाद वाले वीडियो में चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि इधर जो पैराग्राफ है सभी लंबे लंबे पैराग्राफ हैं, सो तीन ही पैराग्राफ लेके चलेंगे आज हम लोग। पार्ट का नाम है ideas that have helped mankind, जिसका एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे। इसके राइटर का नाम है Bertrand Russell, Bertrand Russell. तो आइए बिना टाइम गंवाए हम लोग चलते हैं पैराग्राफ नंबर नौ सात पे। और आप लोगों से ये मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप लोगों ने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है तो एक बार आप उसे देखें प्लेलिस्ट में जा कर के, क्योंकि जब उसे आप देखेंगे तभी कुछ समझ में आएगा, नहीं तो आपको उतना समझ में नहीं आएगा। सात नंबर पैराग्राफ है हमारा, हैज सिविलाइजेशन टॉट। टॉट मतलब होता है सिखाना या पढ़ाना, सिखाना या पढ़ाना। तो हमारा जो सिविलाइजेशन है, हमारी जो सभ्यता है, वो हमें ये सिखाती है अस टू बी मोर फ्रेंडली, कि हमें एक दूसरे के प्रति मित्रतापूर्ण, फ्रेंडली मतलब होता है मित्रतापूर्ण, टुवर्ड्स वन एनोदर, मतलब कि क्या जो हमारी सभ्यता है वो हमें यह सिखाती है कि हमें एक दूसरे के प्रति मित्रता का भाव रखना चाहिए। द आंसर इज इजी, इस का उत्तर बहुत ही इजी है, सरल है। मतलब यहाँ पे एक प्रश्न किया जा रहा है कि हमारी जो सभ्यता है वो हमें ये सिखाती है कि हमें सभी लोगों से मिलजुल कर रहना चाहिए। तो लेखक कहते हैं कि इसका जो उत्तर है वो बहुत ही क्या है, सरल है, इजी है। इजी मतलब क्या होता है, सरल या आसान। रॉबिन्स, अब रॉबिन्स किनको कहा गया है, क्वेश्चन में देखेंगे लिखा गया है the English not the American species, मतलब अंग्रेजों की बात की जा रही है, न कि अमेरिकी प्रजातियों के बारे में बात की जा रही है। Peck an elderly robin to death were man give an elderly man and old age pension. बहुत ही शानदार लाइन है ये कि एक समय था कि जो रोबिन थे, जो हमारी प्रजाति थी पहले की, वो अपने एल्डरली रोबिन, अपने पूर्वजों को, अपने से बड़े रोबिन को डेथ मरने पर पेक करते थे। पेक मतलब होता है उनको नोच नोच कर खा जाते थे। एक टाइम था कि जब हमारे पूर्वज मरते थे तो हम उन्हें जलाते दफनाते नहीं थे, बल्कि उन्हें हम काट काट कर बांट कर आपस में खा जाते थे। ऐसी सोच थी कि हम अपने पूर्वजों को अपने दिल में रखते हैं, उसे जलाते या दफनाते नहीं हैं। एक समय ये भी था। समय क्या था, ये कुछ वर्ष पहले तक भी था नागालैंड में। नागालैंड में ये नियम था कि कोई भी बूढ़ा बुजुर्ग हो गया है तो उसके मरने के बाद उसको जलाया दफनाया नहीं जाएगा, उसको पिक किया जाएगा बढ़िया से, जिसको जितना एक किलो दो किलो, जिस तरह मुर्गा का मीट खोसी का मीट होता है ना, काट काट के सब लोग अपना बढ़िया से खा लेते थे। लेकिन वेयर एज मैन, लेकिन आज जो मनुष्य है, जो सभ्यता है, जो लोग अब पढ़े लिखे हो चुके हैं, गिव देते हैं एन एल्डरली मैन, अपने पूर्वजों को, अपने से बड़े लोगों को, एन ओल्ड एज पेंशन, बुढ़ापे में पेंशन देते हैं। बुढ़ापे में पेंशन का अर्थ हुआ कि आज जो पीढ़ी है वो अपने पूर्वजों को मारती नहीं है, खाती नहीं है, बल्कि उनकी सेवा करती है। पेंशन का अर्थ क्या होता है कि जब व्यक्ति बूढ़ा हो जाता है, रिटायर हो जाता है लाइफ से साठ बरस के बाद, तो सरकार के हिसाब से या प्रकृति के हिसाब से भी वह व्यक्ति किसी कार्य के अब योग्य नहीं रह जाता है उतना, तो उसको बैठा कर खिलाना पिलाना, उनकी सेवा करना ही उनका पेंशन कहलाता है। तो एक वो समय था जब हम सभ्य नहीं थे तो हम इन्हें काट कर खा जाते थे, और आज समय है कि हम उनकी सुरक्षा करते हैं, दवा इलाज कराते हैं, उनको ठीक से रखते हैं कि ये मरे नहीं। तो समय बदला है, सभ्यता बदली है। आगे है within the herd we are more friendly to each other. अगर बात किया जाए एक समूह की, तो हम एक दूसरे के प्रति फ्रेंडली का व्यवहार यानी कि मित्रता का व्यवहार रख सकते हैं। Than are many species of animals. अगर आप पशुओं की बात करें, हम तो मनुष्य हैं, आप लोग पशुओं में देखिएगा तो पशु भी एक दूसरे से आपस में फ्रेंडली रहते हैं, एक दूसरे से मित्रतापूर्वक रहते हैं, आपस में खेलते हैं, कूदते हैं, लड़ते हैं, झगड़ते हैं, लेकिन रहते हैं साथ में। आप लोगों ने बंदरों के झुंड को देखा होगा, खूब आपस में मारा पीटी सब करते हैं, लेकिन चलते हैं समूह में। ये नहीं कोई किसी से अलग होकर चलता है, लेकिन मनुष्य उससे गया गुजरा होता है। यह झगड़ा करता है लेकिन उसी समय से क्या हो जाता है, अलग हो जाता है, वो समूह में रहना पसंद नहीं करता है। कुत्तों को देखिए आप, आपस में खूब काटा कटौवल सब करते हैं, नोचा नोचौवल सब कर लेंगे, लेकिन घूमेंगे फिर साथ ही में गैंग बना करके। तो ये तो जानवरों में, एनिमल्स में देखने को मिलता है। बट इन आवर एटीट्यूड, लेकिन हमारा जो एटीट्यूड है, घमंड है, ये हमें करने नहीं देता है। Towards those outside the herd, In spite of all that has been done by moralist and religious teachers, परंतु हमारे जो नैतिक शिक्षा देने वाले हैं, धार्मिक शिक्षा देने वाले लोग हैं, वो हमारी ऐसी मतलब टीच किए हैं, ऐसे हमको सिखाए हैं कि हम लोग अपने घमंड के कारण ये चीज़ नहीं भूल पाते हैं कि मनुष्य अगर समाज में है तो झगड़ा करता है, लेकिन उसे समाज से अलग होना नहीं चाहिए। Our emotions are ferocious as those of any animals. हमारी भी जो भावनाएँ हैं, जो इमोशनल हैं, वो पशुओं की तरह होती है। हम भी पशुओं की तरह भावुक होते हैं, हिंसक होते हैं। एंड our intelligence, और हमारी बुद्धि, इनेबल, योग्य है, us to give them a scope which is denied to even the most savage beast. यानी हमारी जो बुद्धि है हमें ये अवसर दिया है, हमें योग्य बनाती है कि हम पशुओं की तरह ना हो, मतलब हम मनुष्य हैं, पशुओं से हमारे पास ज़्यादा दिमाग है, तो हम प्रयास करें कि जो पशु करते हैं वो काम हम भी ना करें। अगर पशु आपस में झगड़ा करते हैं, उनके पास दिमाग नहीं है, मनुष्य के पास तो दिमाग है, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन फिर भी आप कितना भी समझ लीजिए, ये मनुष्य है, मानता नहीं है। If may be hoped, मुझे यह आशा है, विश्वास है। होप मतलब होता है विश्वास, होप मतलब विश्वास। थॉ not very confident, यदि बड़े विश्वास के साथ तो नहीं, that the more human attitude will in time come to prevail, but so far the means are not very propitious. मतलब कि ये मुझे पूरा विश्वास तो नहीं है कि अधिक जो मनुष्य है वो अभिभावी हो, एटीट्यूड हो, परंतु एक समय आएगा कि हम सभी सुकून से रह पाएँगे। मतलब कहने का अर्थ है कि अगर हम मिलजुल कर रहेंगे तो सुकून से रहेंगे और जानवरों की तरह व्यवहार करेंगे तो एक समय आएगा कि हम कभी भी खुश नहीं रह पाएँगे, आपस में लड़ाई झगड़ा करते रहेंगे। इसलिए हर एक व्यक्ति को समाज के प्रति, लोगों के प्रति फ्रेंडली व्यवहार होना चाहिए, मतलब मैत्रीपूर्ण व्यवहार होना चाहिए, तभी जाकर के हम आगे कुछ कर सकते हैं। आठ नंबर पैराग्राफ है, all this different elements must be borne in mind in considering what ideas have done much to help mankind. इस बात पर विचार करने से पूर्व कि किन विचारों ने मानव जाति को सर्वदा सहायता की है, हमें इन विभिन्न तत्वों को ध्यान में रखना चाहिए।
The idea with which we shall be concerned may be broadly divided into two kinds. जिन विचारों से हमारा संबंध है उन्हें मोटे तौर पर दो प्रकार से बांटा जा सकता है। मतलब जिनसे हमारा रिलेशन है, जिन संबंधों से, उसे कितने भागों में बांटा जा सकता है? दो भागों में। Those that contribute to knowledge and technique. पहला कि जो भी हमारे पास है उसे हम ज्ञान और तकनीक के रूप में प्रयोग करें। किसके रूप में प्रयोग करें? ज्ञान और तकनीक। And those that are concerned with moral and politics, और जिनका संबंध नैतिकता और राजनीतिक से हो। नैतिकता और किससे हो? राजनीति से हो। I will treat first those that have to do with knowledge and technique. पहले मैं उन पर चर्चा करूंगा जिनका संबंध ज्ञान और तकनीक से है। नॉलेज मतलब ज्ञान होता है और टेक्निक मतलब तकनीक होता है। आप लोग सुनेंगे अक्सर टेक्निकल काम सीख रहा है। कौन काम सीख रहा है? टेक्निकल। तो टेक्निकल काम जो मशीनरी काम होता है उसको क्या बोलते हैं? टेक्निकल। नौ नंबर है the most important and difficult step, सबसे महत्वपूर्ण और कठिन उपाय were taken before the dawn of history, वो है जो हमारे इतिहास से मिला है। मतलब कि हमारे इतिहास से जो कुछ हमें मिलता है वो हमारा सबसे महत्वपूर्ण और कठिन उपाय होता है। इतिहास मतलब क्या हो गया? हमारा बीता हुआ समय। At what stage language began is not known. भाषा किस अवस्था में प्रारंभ हुई, यानी कि लैंग्वेज का जो स्टार्टिंग हुआ ये कब से आया, ये किसी को तो क्लियर क्लियर पता नहीं है। मतलब हम लोग आज हिंदी बोलते हैं, भोजपुरी बोलते हैं, इंग्लिश बोलते हैं, ये भाषा कब आई अभी किसी को ये पता नहीं आई। But we may be pretty certain that it began very gradually, परंतु हमें काफ़ी विश्वास है कि यह धीरे धीरे आरंभ हुई। लेकिन हमें लगता है कि अगर भाषा आई भी होगी तो अचानक नहीं आई होगी, धीरे धीरे इसका विकास हुआ होगा। विदाउट it, इसके बिना, it would have been very difficult hand from generation to generation. अगर मतलब भाषा नहीं होती तो हम अपना गुण अपने अगले पीढ़ी को कैसे देते, ये बड़ा ही कठिन था। क्योंकि हम आने वाली पीढ़ी को कुछ भी सिखाते हैं तो किसके माध्यम से सिखाते हैं? भाषा के माध्यम से। हम आपको पढ़ा रहे हैं तो किसके माध्यम से पढ़ा रहे हैं? भाषा के माध्यम। अगर भाषा ही मेरे पास नहीं होता तो हम क्या बोलते? कुछ नहीं बोलते। और आप क्या सीखते? कुछ भी नहीं सीखते। द इन्वेंशंस, जितने भी खोज हुए हैं, एंड डिस्कवरीज और आविष्कार हुए हैं, दैट वेर ग्रेजुअली मेड, उन सब में कहीं ना कहीं भाषा का योगदान है। अगर भाषा ना हो तो इस दुनिया में कुछ भी अभी तक खोज नहीं हुई होती और इतना दुनिया आगे नहीं बढ़ा होता। तो अच्छे से इसको आप लोग इसका प्रैक्टिस करें अपने आप से खुद से हिंदी निकालने के लिए, क्योंकि अर्थ अगर थोड़ा बहुत भी आप समझ लेंगे तो जब इसका क्वेश्चन आंसर कराया जाएगा तो वो आपको काफ़ी ईजी लगेगा। इसलिए अपने से जितना आप लोग पढ़ सकें उतना बेटर रहेगा। तो कल के क्लास में हम पैराग्राफ नंबर 10, 11, 12 और 13, चार पैराग्राफ है, उसको कंप्लीट करेंगे और ये चैप्टर समाप्त हो जाएगा।